ओम श्री गणेशाय नमः। आप सभी का स्वागत है हमारे चैनल में। दोस्तों, आज हम बात करेंगे वृश्चिक राशि के बारे में। पाँच मई मंगलवार से लेकर दस मई रविवार तक का समय आपके लिए कैसा रहने वाला है। दोस्तों, हमारा राशिफल चंद्र राशि पर आधारित है। पाँच मई मंगलवार से सात मई गुरुवार तक का समय वैशाख मास के शुक्ल पक्ष का समय है। इसके बाद आठ मई से ज्येष्ठ मास के कृष्ण पक्ष का समय शुरू हो जाएगा। वृश्चिक राशि वालों, ये सप्ताह आने वाले अगले छह दिन आपके लिए बेहद खास हैं, लेकिन एक दिन आपको थोड़ी सावधानी रखनी होगी। सप्ताह की शुरुआत आपके लिए बेहतर होगी। चार तारीख सोमवार भी आपके लिए काफी बेहतर रही होगी। बात करें पांच तारीख मंगलवार की, तो पांच तारीख मंगलवार को त्रयोदशी तिथि रहेगी। हस्त नक्षत्र होगा, चंद्रमा कन्या राशि से गोचर करेंगे, चंद्रमा का ही नक्षत्र होगा। वृश्चिक राशि वालों, मंगलवार के दिन हनुमान जी की कृपा आपको प्राप्त होने वाली है और आपकी समस्याओं का अंत होने वाला है। इस दिन भाग्य का साथ मिलेगा और किस्मत चमकते हुए नजर आएगी। आपके लाभ में वृद्धि होगी। इस समय आप काफी प्रैक्टिकल रहेंगे, लेकिन आपकी सोच औरों से अलग रहेगी। इस दिन आप में क्यूरियोसिटी बढ़ने वाली है, नई चीजों को जानने की जिज्ञासा बढ़ेगी। आप में धैर्य भी अच्छा होगा। आप प्रैक्टिकल रहेंगे, रियलिटी में विश्वास रखेंगे। आप तर्कशील होंगे, तकनीक में, विज्ञान में, शोध में आपकी रुचि बढ़ेगी। आप रिसर्च माइंडेड रहेंगे, नई नई चीजों को जानने का प्रयास करेंगे और नए नए काम करने से आपको खुशी मिलेगी। इस दिन आप इनोवेटिव रहने वाले हैं, आपकी सोच एकदम नवीनतम होगी। सेहत आपकी अच्छी रहेगी। कारोबार की बात करें तो कारोबार में इस दिन धन लाभ हो सकता है। घर बैठे भी आप इनकम के नए रास्ते निकाल सकते हैं। प्रयास करने पे आप सफल होंगे। व्यापार की स्थिति में सुधार आएगा, धन लाभ होगा, मुनाफे के सौदे होंगे और अचानक बड़ा धन लाभ, गुप्त धन की प्राप्ति लॉटरी द्वारा भी हो सकती है। इस दिन संतान सुख की प्राप्ति होगी, वैवाहिक जीवन खुशहाल रहेगा, लव लाइफ भी खास रहेगी और परिवार में भी खुशियां बनी रहेंगी। लेकिन आपको अपनी अलग विचारधारा के चलते बोलचाल में इस दिन सावधानी रखनी है और इस दिन आप वाद विवाद करने से बचें। दोस्तों, बात करें छह तारीख बुधवार की, इस दिन चतुर्दशी तिथि रहेगी। दिन में चित्रा नक्षत्र, शाम को स्वाति नक्षत्र होगा। चंद्रमा तुला राशि से गोचर करेंगे। दिन में मंगल का नक्षत्र और शाम को राहु का नक्षत्र रहेगा।
सुबह की शुरुआत बेहतरीन है। पुराने उधार की वापसी हो सकती है। रुका फंसा धन आपको मिल सकता है। गुप्त शत्रु समाप्त होंगे। हर प्रकार से बहस में, लड़ाई झगड़े, वाद विवाद में आपकी जीत रहेगी, लेकिन शाम के समय में जल्दबाजी ना करें। शाम को किसी भी काम में बहुत ज़्यादा जल्दबाजी ना करें। छह तारीख शाम से लेकर सात तारीख सुबह तक का समय आपको कुछ मामलों में सावधान रहना है। इस समय में रिस्क ना लें और इस समय में बोलचाल में सावधानी जरूर रखें। बात करें सात तारीख शाम की, दोस्तों सात तारीख शाम का समय आपके लिए बेहतरीन है। यह समय आपके धन की स्थिति को मजबूत करेगा। इस समय में आपका मान सम्मान बढ़ेगा, आपके काम की तारीफ की जाएगी, आप दूसरों की मदद करना चाहेंगे और दूसरों की मदद करने से आपको प्रसन्नता मिलेगी। यह समय परिवार में भी खुशियां बनी रहेंगी और शाम का समय आपके लिए बहुत ज़्यादा भाग्यशाली होगा। बात करें आठ तारीख शुक्रवार की, इस दिन प्रतिपदा तिथि रहेगी। दिन में विशाखा नक्षत्र, शाम को अनुराधा नक्षत्र होगा। चंद्रमा वृश्चिक राशि से गोचर करेंगे। दिन में बृहस्पति का नक्षत्र, शाम को शनि का नक्षत्र होगा। यह दिन आपके लिए बेहद खास है। इस दिन आपके स्वभाव में तेजी देखी जाएगी। हर काम को शीघ्रता से निपटाने का प्रयास सफल होगा और मुश्किल काम भी बनेंगे, अधूरे काम भी बनते हुए दिखाई देंगे और परिवार के लोगों से भी मदद मिलेगी। खास तौर पर मित्रों से, भाई बहन से, सहकर्मियों से मदद मिलेगी और नए निवेश और संपत्ति के मामलों में आप कामयाब रहेंगे। जमीन जायदाद में बड़ा फायदा इस दिन मिल सकता है। दोस्तों बात करें नौ तारीख शनिवार की, इस दिन द्वितीया तिथि रहेगी। दिन में अनुराधा नक्षत्र, शाम को ज्येष्ठा नक्षत्र होगा। चंद्रमा वृश्चिक राशि से गोचर करेंगे। दिन में शनि का नक्षत्र, शाम को बुध का नक्षत्र रहेगा। वृश्चिक राशि वालों, यह समय भी आपके लिए बहुत बेहतरीन है। पूजा पाठ में, धर्म आध्यात्म में, गुप्त विद्याओं में आपकी रुचि बढ़ सकती है। अध्यात्म की ओर झुकाव रहेगा और प्रभु की कृपा भी प्राप्त होगी। लाभ में वृद्धि होगी। वैवाहिक जीवन इस दिन बेहद खास होगा और आपके पार्टनर की तरक्की हो सकती है। लाइफ पार्टनर से, ससुराल से फायदा हो सकता है। इनकम के नए रास्ते इस दिन निकलेंगे और कामकाज में आने वाली रुकावटें दूर होंगी। बात करें दस तारीख रविवार की, इस दिन तृतीया तिथि रहेगी। मूल नक्षत्र होगा। चंद्रमा धनु राशि से गोचर करेंगे। केतु का नक्षत्र रहेगा। वृश्चिक राशि वालों, यह दिन आपके लिए बहुत ज्यादा शुभ है। इस दिन बहुत बड़ी मात्रा में अचानक धन लाभ हो सकता है। परिवार से धन दौलत मिल सकती है और अपने व्यापार में, अपने कारोबार में, अपनी नौकरी में भी आपको तरक्की मिल सकती है। रविवार का दिन आपके लिए बेहद खास होगा और इस दिन आप बहुत ज़्यादा इस दिन को एंजॉय करने वाले हैं। दोस्तों अगर आपको यह जानकारी अच्छी लगे, वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें और सच्चे मन से ओम श्री गणेशाय नमः जरूर लिखें।